बांधवगर्ण नेशनल पार्क में इन दिनों कवीर मेला चल रहा है जहां पर बागों की दाहार वा हाथियों की चिंगार गूंजती थी वहाँ आज कवीर के दो ही गाय जा रहे हैं सुरक्षा की दृष्टी से पार्क में नो हाथी एवन 200 से जादा वनकर्मियों की ड्यूटी लगा रखी और पार्क के अंदर जाने आने के लिए जिपसी की वेवस्था की गई उमर्याजिले में इस्थित बांधवगड नेशनल पार्क में कवीर गूफा होने के साथ कवीर पंचियों की द्वारा कवीर मेला लगाया जाता है और यह मेला बड़ी धूंधाम से मनाया जाता है यहाँ पर प्रदेश के अलावा अनुप्रदेशों के अनुवाई यहाँ दर्सन के लिए आते हैं यहाँ पर कवीर गुफा भी प्रशिद है लेकिन पार्क प्रवंधन के द्वारा जंगली हाथ यहाँ खत्रे को देखते हुए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गए हैं कवीर गुफा है किले के पास में वहाँ पर हर साल मेला लगता है प्रकास मुनी जी यहाँ पर जो उनके गुरू है वो आज आयो हुए है यहाँ पर मेले में उनको अनुमती मुख्याला से मिली हुई है हम लोग ने यहाँ पर उनकी मुख्य रूप से हमें चिन्ता इस बात की है कि उनकी सुरक्षा के लिए सुरक्षा के लिए हमने लगभग 200 अधिकारी कर्मचारी यहाँ पर डिपलाई किया हुआ है यहाँ पर अभी तक की जो स्तिती बन रही है दस जार से जादा कि यहाँ पर भीर लखबख हो गई है सभी लोग यहाँ पर अभी तो अनुसासन में ही है यह अभी तक और सिस्टमेटिक गिरूप से जा रह रहे हैं हम लोग प्रयास ही रहे गा कि साम को पांच बे तक गेट से ये लोग वापस लोटाएं और रास्ते में हमारे सारे जगा पे स्टाफ हमारा तैनाथ है कहीं कोई बात होती है सुरक्षा के सम्मन में या इद्गी साहता के सम्मन में वो हम लोग पूरा करें लगभग दस जार से जादा प्लस है अब उसमें एक्जेक्ट अभी कुछ लोग बचे हुए है लेकिन दस जार प्लस यहां पर लोग है